Hello dosto welcome back to the channel. आज हम रिव्यू करेंगे Honda Shine SP 125 जो कि अभी फ़िलहाल लॉन्च हुआ है B S six phase two या बी एस सेवन जो भी कह लो। दोस्तों ये गाड़ी में क्या क्या चेंज हुआ है, नया क्या क्या अपडेट्स देखने को मिलेगा, कितना प्राइस है, माइलेज कितना देता है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो के दौरान मिलने वाला है। So before we start the video, special thanks to Rehan Auto. कोई भी टू व्हीलर प्रोडक्ट देखना है शोरूम पे विजिट कीजिए, शोरूम का सारी डिटेल्स कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले गाड़ी का प्राइस के बारे में बात करते हैं। वेस्ट बंगाल पे around one lakh eight hundred rupees price है। ब्लैक कलर का विंडशील्ड है, साथ में full LED setup headlight, headlight को ऑन करके दिखाते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो ये गाड़ी में काफ़ी ब्राइट हेडलाइट आपको मिलने वाला है। दोस्तों टायर प्रोफाइल का बात करें तो फ्रंट में 80 बाई 100 सेक्शन एमआरएफ का ट्यूबलेस टायर, साथ में 240 फोर्टी एम एम डिस्क ब्रेक मिल जाता है। दोस्तों स्पीडोमीटर के बारे में बात करें तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लार्ज डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है, सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको मिल जाता है। गाड़ी का fuel level, speed, time, gear position indicator, trip meter, साथ में न्यूट्रल लाइट, हाई बीम और इंडिकेटर लाइट सिग्नल दिया है। दोस्तों हैंडल बार के राइट साइड में इंजन किल स्विच के साथ सेल्फ स्टार्ट बटन दिया है। दोस्तों हैंडल बार के लेफ्ट में high beam, low beam, indicator और हॉर्न गाड़ी का कुछ इस प्रकार का है। दोस्तों फ्यूल टैंक के बारे में बात करें तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको 11 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है और ये मोटरसाइकिल से 60 टू 65 के एम पी एल का माइलेज आराम से मिल जाएगा। फ्यूल टैंक का ऊपर में ई ट्वेंटी स्टिकरिंग दिया है। ई ट्वेंटी मतलब इथेनॉल मिक्स्ड पेट्रोल आप डाल सकते हो। इन फ्यूचर इंडिया में सभी कार्स एंड मोटरसाइकिल पे ई ट्वेंटी पेट्रोल यूज़ होने वाला है। दोस्तों सीट बिल्कुल ठीक ठाक है। सीट का जो कुशनिंग है वो मीडियम रखा गया है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। पिलियन सीट के बारे में बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हो सेम सीट है और पीछे ब्लू कलर का ग्रैब रेल दिया है। रियर पोर्शन में बैकलाइट बल्ब सेटअप में है, इंडिकेटर लाइट भी बल्ब सेटअप में है, ब्लैक कलर का मडगार्ड दिया है, नंबर प्लेट फिटिंग होने का जगह है और साथ में रेड कलर का रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। दोस्तों बाइक को स्टार्ट करके देखते हैं बाइक का एग्जॉस्ट नोट कैसा है।
इधर सिल्वर कलर में honda का थ्री ब्रांडिंग दिया है। मिरर काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन के साथ। दोस्तों गाड़ी को देख के आपको लगेगा कोई भी चीज़ पे honda जो है क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। दोस्तों रियर सेक्शन टायर के बारे में बात करें तो सेम 80 बाई 100 सेक्शन का एमआरएफ का ट्यूबलेस टायर ड्रम ब्रेक के साथ दिया है और silencer heat seal guard chrome finish design में। दोस्तों कलर वेरिएंट का बात की जाए तो ये गाड़ी टोटल पाँच कलर में अवेलेबल है। Black, red, pearl siren blue, grey और ब्लू। दोस्तों इंजन के बारे में बात की जाए तो 125 सीसी का air cooled four stroke fuel injected single spark engine है, जो कि 7500 आरपीएम पे 10.72 पीएस पावर प्रोड्यूस करता है और ये गाड़ी 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता है। एडजस्टेबल सस्पेंशन है, कवर टाइप चेन है, तो चेन को ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं करना पड़ेगा।